चलिए सर, आज का चैप्टर है हमारा unit 5. हालांकि ये चैप्टर थ्योरी का पूरा है, फिर भी मैंने सोचा चलो एक बार डिस्कस भी हो जाएगा और कर भी लोगे। ये है हमारा unit 5 और ये मार्क्स है आपका 20। आज स्टार्ट होगा, आज खत्म हो जाएगा, कुछ एक पार्ट रह सकता है। और पास होने में आपका बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है। कई बच्चे नॉर्मली ना थ्योरी चैप्टर को थोड़ा सा ना लीनियंट इग्नोर करके चलते हैं, अरे थ्योरी है छोड़ हटाना, इसे क्या देखेंगे। लेकिन आप थ्योरी मत देखो, 20 नंबर देखो। आपका पता है पहला यूनिट कितने नंबर का है? 15 नंबर का, जिसमें 8 चैप्टर करने के लिए आप बहुत मेहनत कर रहे हो। आप उसके अंदर शेयर कैपिटल कर रहे हो, आईसॉप कर रहे हो, अंडर राइटर कर रहे हो, डिबेंचर कर रहे हो, बोनस कर रहे हो, बाय बैक, इन सभी को करके कितने नंबर का आएगा? मात्र 15 नंबर। इतनी मेहनत कर रहे हो, लेकिन 20 के लिए आप थोड़ी सी बस मेहनत कर लेना, याद कर लेना, पास होने का बहुत आसान तरीका, आपका प्रोबेबिलिटी इतनी बढ़ जाएगी, मतलब डेफिनेटली पास तो हो ही जाओगे। तो सर corporate financial reporting, तो सर सबसे पहले एक एक करके इसके मीनिंग समझ लेते हैं। कॉर्पोरेट का मतलब है यहां पे कंपनी से, कंपनी से। कॉर्पोरेट का मीनिंग क्या है सर? कंपनी से। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग मतलब भैया यहां पे बातचीत चलेगी बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में, लेकिन यहां प्रैक्टिकल बहुत कम नहीं है, सारा थ्योरेटिकल के बेसिस पे रहेगा, ठीक है ना। तो सर इसके अंदर क्या-क्या पॉइंट्स कवर करने वाले हैं हम? सर इसके अंदर हम पॉइंट्स कवर करने वाले हैं number 1 CSR, corporate social responsibility, यानी कंपनी की जिम्मेदारियां क्या-क्या है। नंबर 2 पे करेंगे हम X B R L, X B R L, ये जब मैं करवाऊंगा तो बता दूंगा। बैलेंस रिपोर्टिंग का एक लैंग्वेज है, ये सॉफ्टवेयर पढ़ेंगे। नंबर 3 पे हम पढ़ लेंगे आपका एनुअल रिपोर्ट, इसके अंदर एनुअल रिपोर्ट भी पढ़ना है। इसके बाद हम इसके अंदर पढ़ेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और क्या पढ़ेंगे सर इसमें और पढ़ना है हमें triple line bottom, triple bottom line.
और क्या पढ़ेंगे हम सर? इसमें एक है board of director, board report. Sir board report कैसे बनता है, इंपॉर्टेंट है ये, ये आज कवर नहीं करने वाले हम। और क्या पढ़ेंगे सर? सेगमेंट रिपोर्ट भी होगा जो कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 17 गवर्न करेगा। तो ये कुछ एक टॉपिक्स पढ़ेंगे हम। पहले CSR की बात कर लेते हैं। CSR होता क्या है एक्चुअल में? तो सर CSR हमारा है corporate social responsibility, CSR corporate social responsibility. होता ऐसा है कि कई बार पहले, बहुत पहले से चला आ रहा है ऑल्दो, लेकिन हमें पता नहीं होता। जितनी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, जो बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, बहुत बड़ी कंपनी किसको बोलेंगे सर? जिसका सेल्स हजार करोड़ हो उसको बड़ी बोलेंगे, या फिर जिसका नेट प्रॉफिट पाँच करोड़ हो, या फिर जिसका वर्थ, नेट वर्थ 500 करोड़ हो। अगर जिसके अंदर इस टाइप की कंपनी के अंदर पॉइंट्स पाए जाते हैं उसको हम छोटी मोटी कंपनी नहीं बोल सकते, उसको कौन सी कंपनी बोलेंगे सर? बड़ी कंपनी। तो जो CSR है ये किस कंपनी के लिए इंपॉर्टेंट है? इन कंपनी के लिए इंपॉर्टेंट है जिसके अंदर ये सारे बातें मिलेंगी, यानी उसकी सेल्स कितनी होनी चाहिए? हजार करोड़, और जिसकी नेट प्रॉफिट कितना होना चाहिए? पांच करोड़, और नेटवर्थ 500 करोड़। नेटवर्थ क्या होता है? एसेट्स माइनस लाइबिलिटी जब कर देते हैं, यानी शेयर कैपिटल काइंड ऑफ कह सकते हो, 500 करोड़ होना चाहिए। तो उस कंपनी को इसके बारे में सोचना है। और जो छोटी मोटी कंपनी है इसके नीचे वाली सारी, उनको कोई मतलब ही नहीं है भैया क्या चल रहा है CSR. यानी इस कंपनी में कौन कौन आ सकता है सर? टाटा आ सकता है, रिलायंस आ सकता है, एसबीआई बैंक आ सकता है, आईसीआईसीआई बैंक आ सकता है, और अडानी आ सकता है, और भी बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनी जो आपने सुना होगा ना, माइक्रोसॉफ्ट आ सकता है। तो ये इस सभी के अंदर आते हैं। तो सर ये क्या होता है, गवर्नमेंट कहता है कि भाई आपने बिजनेस है, ठीक है, आपने एक बिजनेस ओपन किया और ये बिजनेस जो है ये आसपास के एनवायरनमेंट में है, और ये यहाँ पे बिजनेस की परमिशन आपको लोगों ने दिया, यहाँ के लोगों ने। आपको याद हो टाटा नैनो सबसे पहले जो बनने वाला था ना, वो कोलकाता सिंगूर प्लांट में बनने वाला था, एक सिंगूर प्लांट है टाटा नैनो, अगर किसी को याद हो, क्योंकि पुरानी बातें हैं शायद याद भी हो, तो वहाँ बनने वाला था। लेकिन वहाँ के लोगों ने बोला हम यहाँ फैक्ट्री नहीं लगने देंगे।
टाटा, रतन टाटा ने वहाँ पे सारी इन्वेस्टमेंट कर दी थी, करीब दस हज़ार करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट कर दिया था। लेकिन वहाँ के पब्लिक ने और वहाँ की गवर्नमेंट ने बोला, नहीं, हम यहाँ पे गाड़ी की फैक्ट्री नहीं लगने देंगे। फिर टाटा को वहाँ से वाइंड अप करना पड़ा, बिज़नेस नहीं चला पाया वो। टाटा ने फिर जाके गुजरात में नरेंद्र मोदी से बात किया कि सर हमें काम चाहिए। तो नरेंद्र मोदी ने बोला ठीक है, मोस्ट welcome है। उन्होंने फटाफट से उनको प्लांट दिया और वहाँ पे फिर जाके गुजरात में नैनो कार का मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हुआ था। तो यानी सर आप बिज़नेस जहाँ भी करोगे तो बिज़नेस आप अपनी मर्ज़ी से नहीं कर सकते। आपने दुकानदारी जो चला रहे हो ये मत सोचना कि हमारी मेहनत है, आपको ये सभी पब्लिक परमिट कर रहे हैं तभी आप चला रहे हो, और आपकी कमाई भी इन्हीं पब्लिक के बदौलत है, यानी आसपास के एनवायरनमेंट से। तो आप प्रॉफिट कमाइए, मना नहीं है, लेकिन थोड़ा दयावान भी बनिए आप, यानी आप थोड़ा सा सोशल वर्क करिए। सोशल वर्क का मतलब लोगों के प्रति भलाई करिए। कॉर्पोरेट मतलब किसको बोला जा रहा है सर? इन टाइप के कंपनी को बोला जा रहा है। ऐसी कंपनी को थोड़ा सोशल भी करना चाहिए। और अब सोशल इन कंपनी की मर्ज़ी नहीं है, इन कंपनी को रिपोर्ट यानी कंपलसरी है भाई साहब, कंपलसरी है। अगर नहीं रिपोर्टिंग भी करनी होगी इनको जाके किसको, गवर्नमेंट को, जी हम तो कर रहे हैं ऐसा। और इससे जो नीचे वाली कंपनी है उनकी मर्जी है, वो चाहते हैं csr में पैसा डालना तो डालिए, मैं चाहूँगा डालना तो डाल सकता हूँ। बाकी इस कंपनी के ऊपर तो गवर्नमेंट ने कंपलसरी लगा दिया कि आपको इन जगह पे भलाई के लिए पैसा डालना ही डालना है। अब मुद्दे की बात आई सर कितना पैसा डालना है, अपने नेट प्रॉफिट का कम से कम दो परसेंट आपको इन भलाई पे डालना है। सर भलाई का मतलब क्या है, रूल नंबर सात में बोला गया है क्या क्या भलाई करी जाएगी। जैसे कि कोविड वैक्सीन बन रहा है उसके अंदर वेलफेयर, वहाँ के पुअर जो चाइल्ड है उनको पढ़ाने का काम, हॉस्पिटल आपके दवाई वगैरह देने का काम, यानी सोशल वेलफेयर आप जान ही रहे हो, बच्चों को पढ़ाने का काम जो क्लियर है नाउ, चेक कर लीजिए फटाफट। क्लियर?
यस, तो मैं क्या कह रहा था कि हमें CSR में कितने परसेंट देना है? दो परसेंट देना है, और ये कंपलसरी है। आप अगर CSR में पैसा डालते हैं कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में, आज मैं टाटा की बात कर रहा था, टाटा की इमेज पब्लिक में क्या है आपका, एक गुड मैन की इमेज माना जाता है रतन टाटा का। क्यों कहते हैं कि सबसे ज्यादा जो अपना पैसा है वो डोनेट करते हैं, वो उनके हॉस्पिटल हैं, उनके स्कूल हैं, उनके चैरिटी हैं, बहुत सारी चीजें जो डोनेट करते हैं। तो उसको एक समाज के अंदर, एक हमारे एनवायरनमेंट के अंदर एक अच्छे नजरिए से देखा जाता है। आज के टाइम पे टाटा का कोई भी प्रोडक्ट आप देखते होगे तो आपके मन में भी एक रिस्पेक्ट आ जाता है, क्योंकि उनका पीछे से इस तरीके से चला रहा है, नहीं टाटा का प्रोडक्ट है तो बढ़िया है। और रिलायंस का नाम सुनते ही आपका वहाँ आएगा कि ये फ्रॉड ही करेगा, कुछ ना कुछ करेगा। तो, तो ये दोनों कंपनी में डिफरेंस है ये चीजें, ठीक है ना। तो सर CSR किन कंपनी के ऊपर अप्लाई होता है ये पूछा जा सकता है, और कितने परसेंट होगा हमारा, याद रखना दो percent. Sir what is the दो परसेंट? लास्ट थ्री ईयर के नेट प्रॉफिट का दो परसेंट, ठीक है ना, लास्ट थ्री ईयर के नेट प्रॉफिट का, यानी पिछले तीन साल का दो परसेंट, ठीक है। चलिए आइए समझते हैं, जितनी बातें मैंने बताई इससे ऊपर कुछ भी नहीं है। CSR बेनिफिट क्या होगा, आपका बेटर इमेज बनेगा, आपका प्रॉफिट बढ़ेगा, आपका सेल्स भी बढ़ेगा, और आपको और बहुत सारे बेनिफिट मिल जाएँगे, सपोर्ट मिलेगा एनवायरमेंट से। तो सर ये सर पढ़ लेते हैं फटाफट से जल्दी जल्दी, CSR क्या है देखिए, कलर ले लेते हैं ये, ठीक है। कहता है CSR stand for corporate social responsibility, ये तो मैं शुरू से ही बोलता आ रहा हूँ। CSR is management concept whereby company integrate social environmental concern in the business operation. मतलब बिजनेस तो करोगे ही करोगे, साथ के साथ सोशल भी होना है आपको, थोड़ा सा आपका interaction with their stake holder. Stake holder का मतलब कौन होता है, जो आपकी कंपनी के साथ जुड़ा हुआ है ना, उसको स्टेक होल्डर बोलते हैं। ऐसे ही पब्लिक भी आपके साथ जुड़ा हुआ है, कंपनी बेसिकली शेयर होल्डर को भी स्टेक होल्डर बोला जाता है। In the Companies Act, Company Act 2013, it has been defined the company responsibility towards the environmental and community of whole. मतलब उसकी जिम्मेदारी दे दी गई कि कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस एनवायरमेंटल और पूरे पे देखना। Company is mandatory liable for fulfil the corporate social responsibility. ऐसे नहीं अपनी मनमानी चलोगे, मैंडेटरी अब आपको करना पड़ेगा through activity relating to environmental. और कुछ एक्टिविटी अपने हिसाब से करिए, हम बाउंडेशन नहीं कर रहे, लेकिन उसकी रिपोर्ट आपको भेजनी है फैक्ट के साथ।
कहता है education, social activity etcetera. CSR also mean the way through the which company achieve the balance of economic, environmental and social responsibility. यानी पैसे कमा रहे हो, साथ के साथ भलाई भी कर रहे हो, तो आप बैलेंस में चल रहे हो। ये नहीं कि सिर्फ पैसे कमाए जा रहे हो, पैसे कमाए जा रहे हो और लोगों की भलाई नहीं कर रहे, तो आपका कोई बैलेंस नहीं है बिजनेस का, इसका मतलब। तो आज के टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है इसका। सर कहता है कि हाउएवर द आपका constitution CSR following company responsible, कौन कौन कंपनी रिस्पॉन्सिबल है, कौन कौन बनाएगा, किस किस को रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कहता है company with the net worth कितना होना चाहिए, 500 करोड़, और कंपनी का एनुअल टर्नओवर कितना होना चाहिए, 1000 करोड़, और कंपनी का नेट प्रॉफिट कितना होना चाहिए, 5 करोड़। जिसके अंदर ये कोई भी तीनों में से कोई भी एक, तीनों में से कोई भी एक अगर पॉइंट उसके अंदर देखा गया तो वो csr के अंदर आ जाएगा। मान लेते हैं मेरा सेल्स 200 करोड़ है, लेकिन मेरा नेटवर्थ अगर 600 करोड़ है तो मुझे csr करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि तीनों होगा, कोई भी एक। और कुछ लिस्टेड कंपनी जितने भी है उनको हमेशा csr में कंट्रीब्यूट करना ही करना पड़ता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है मीनिंग ऑफ csr, csr के लिए कौन-कौन लाइबल है वो पूछा जा सकता है। इसके बाद कितना अमाउंट क्रिएट करना है, तो average profit of the company last 3 year financial year prescribe 2% amount of net profit last 3 year का आपको csr में पैसा डालना है। Detail of CSR spend during the financial year, जो भी डिटेल होगा आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा किसको सर, कंपनी लॉ बोर्ड को आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा, आपको कॉर्पोरेट मतलब एमसीए को रिपोर्ट करना पड़ेगा, जो आरओसी उनको रिपोर्ट करना पड़ेगा कि हम ये काम कर रहे हैं। In case the company has failed to spend 2% average net profit 3 financial year, reason thereof, अगर फेल होता है तो उस कंपनी के ऊपर 25 लाख रुपए, 50,000 से लेके 5 लाख रुपए से 25 लाख रुपए तक का उस कंपनी के ऊपर फाइन लगाया जा सकता है। यहाँ पे फाइन का डिस्कशन नहीं किया है मैंने, सिंपली ये बता दिया कि कितना अमाउंट क्रिएट होगा। अब एक एग्जांपल यहाँ पे मैं लेना चाहूंगा। मान लो 2010 में आपका नेट प्रॉफिट आया 100 करोड़, तो आपको कितना बनाना है csr बताओ, 2% बनाना है, एवरेज प्रॉफिट बता रहा हूं, तो आपका 2% देखा जाए तो 2 करोड़, लेकिन मैंने इस साल 2.5 करोड़ बना दिया, यानी 0.5% ज्यादा बना दिया। 2012 के अंदर मेरा नेट प्रॉफिट था, मान लेते हैं फिर से 100 करोड़, लेकिन इस साल मैंने csr सिर्फ मैंने बनाया 1.5 करोड़, यानी 1.5%। तो आप ऐसा मत समझना एक साल मैंने ज्यादा बना दिया, एक साल 5.5 कम बना दिया तो कंपनसेट हो जाएगा, नहीं, हर एक साल 2%, दो से ज्यादा आपकी मर्जी, आप 100% csr कर दो, गवर्नमेंट नहीं बोलेगा, लेकिन 2 से कम नहीं कर सकते इसके अंदर। चलिए सर, इसके बाद क्या कहता है, एक csr कमेटी भी बनाना पड़ेगा। कमेटी का मतलब आप CSR बनाया है उसको सही तरीके से आप चला रहे हो या नहीं चला रहे हो, उसको किस ढंग से चलाना चाहिए, उसके लिए कमेटी, कमेटी का मतलब होता है मेंबर जो कि देख रेख करेगा इस फंड को। तो CSR कमेटी कौन बनाएगा? As per the committee may be formed with the following reason, जहां पे तीन से ज्यादा डायरेक्टर है और one of the must have been independent director. Independent director का मतलब होता है किसी से कंसर्न नहीं होता, इसके लिए स्पेशली एक एग्जाम देना पड़ता है इंडिपेंडेंट डायरेक्टर के लिए, तब जाके किसी कंपनी के अंदर एलिजिबिलिटी मिलती है। Only of the company require appointment, only if the company required. तो आपके कितने होने चाहिए, तीन से ज्यादा डायरेक्टर है, तो वहां पे आपको क्या-क्या करना पड़ेगा, कहता है आपको कितने, तीन और मोर डायरेक्टर आपको रखना है। कमेटी बनी और कमेटी में तीन से ज्यादा डायरेक्टर रखो, जैसे तीन रख दिया और एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर रख दिया, तो चार बंदों ने मिलकर एक कमेटी है जो कि देख रही है फंड को कि कैसे कैसे ये काम चल रहा है। अगर कहता है जहां पे दो डायरेक्टर है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में, तो वहां पे वो दोनों ही इसके अंदर रहेंगे। कहता है at least two director of the foreign company के अंदर भी होना चाहिए फोर पर्सन, यानी सर अल्टीमेटली जहां पे आपके पब्लिक लिमिटेड के अंदर तीन डायरेक्टर होने चाहिए, दो वैसे और एक इंडिपेंडेंट, और नॉर्मल के केस में दो डायरेक्टर। ये डायरेक्टर का काम क्या है, एक कमेटी का हिस्सा बनेंगे और उस कमेटी में जो पैसा आ रहा है दो परसेंट निकल के उसको कहां कहां खर्च किया जाएगा, इनको सारी चीजें जिम्मेदारी होगी। अगर इसने फॉल्ट किया तो इनके ऊपर पेनल्टी लगाया जाएगा। सर आगे देखते हैं फंक्शन कैसे कैसे फंक्शन करेगा। The corporate social responsibility committee of the company assign of the following function, क्या क्या काम करेगा। Formulate CSR policy, CSR policy का मतलब भैया इसका पैसा कहां खर्च करना है, एक पॉलिसी बनाओ। And recommendation to the board of director, board of director को बोलेगा नहीं भाई तुम बच्चे को पढ़ाओ, स्कूल खोल लो, इससे अच्छा यहां पे खर्चा करो, तो ये क्या करेगा, एक रिकमेंडेशन देगा, पॉलिसी बनाएगा। Recommending the budget of the spend of CSR activity, कितना पैसा अभी खर्च करना है, कितना बाद में करना है, सारी चीजें बताएगा ये। Monitoring the CSR policy of the company, अब मैंने बता दिया और तुमने उसको अप्लाई भी कर दिया डायरेक्टर, तो अब मैं अब जाके चेक भी करूंगा जो बताया वो काम हो भी रहा है नहीं हो रहा है, इनका ये फंक्शन है। Implement of the CSR activity programme in the आपका address to the CSR policy, मतलब address of the CSR policy, मतलब इंप्लीमेंट वही घुमा फिरा के वही बात कर रहा है कि CSR को ये क्या करेगा, इंप्लीमेंट करेगा कि यहां पे हो रहा है या फिर नहीं हो रहा। Function of corporate social responsibility. आगे आइए सर, ये था हमारा CSR। CSR के ऊपर ये तीन टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। मैंने इसके अंदर कुछ एक क्वेश्चन नहीं डाले, मैं बता देता हूं। देखो जो मैं आज कर रहा हूं बीस नंबर का है, थ्योरी मैं आपको याद नहीं करवा सकता, आप ही को करना पड़ेगा। मैं उसके कोर बता रहा हूं, इसके अंदर आप कुछ एक पॉइंट और भी एक्स्ट्रा मिले तो आप पढ़ लीजिएगा। मैंने टेन ईयर के अंदर एक्स्ट्रा डाला हुआ है। CSR के क्या बेनिफिट्स है, CSR के क्या एडवांटेजेस है, CSR के क्या लिमिटेशन है, ये भी होगा। CSR कौन करेगा, तो ये सारी चीजें आपको पढ़ लेना है। बेनिफिट आपको नॉर्मली अब पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा।